आज मैं आपको धावा इस्टाइल में चिकन बनाने जा रहे हूँ हूँ जो की मसाला पूरा गोटा खड़ा रहेगा है जैसे ये देखिए तेचपत्ता लाल मीर्च खड़ा गड़ा मसाला जीरा हल्दी गोलकी और ये प्याज और लहशुन और आदी मैंने पहले से करके रहे आप ये रहा आपका मैं पहला प्रोसेस करने जा रहे हूँ पहले मैं ये चिकन में थोड़ी सी हल्दी मिगनिट करके और थोड़ी सी नमक इसे मैं पांची नेक्स के लिए मिगनिट करके छोड़ दूँएं ये कराही मैंने पुरा हाई फिलेवर में गरम करके रखी हूँ आव इसमें मैं शर्शो का तेल डाल के जब गरम हो जाने के बार ये कराही गरम हो गई ये तेल अब इसको गैस को पहले कम करके इसमें पहले आप जीरा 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 चटक जाने के बार इसमें ये जो मैंने पहले से गरम मसाला खड़ा गरम मसाला रखा हूँ रखी हूँ ये डाल दे रहे हूँ उसके बाद ये पेज़ पत्ता और लाल मीज़ उसके बाद ये लहेशु आप इसके बाद ये प्याज और ये अदरब आप में सब को अठी तरह भूंजूँए जब तक ये ब्राउम कलर ना हो जाए आप याप मैंने जो प्याज अदरब लहसुन जो मैंने डाली ही ती वह आप दिखिए 75% भूजा चुका है आप इसमें मैंने जो पहले चिकन मेगनेट करके रखी ती आपने डाल रहे हूँ हूँ ये करके रहे हूँ हलका आप साथ करके पांच से बैस मीनट तक इसमें बूजू हूँ आप इसमें बूजू हूँ आप इसमें बूजू ही ये अधा ये लेकी ये ज़ूजू है दिखिए मैंने पांस से दस मिनट तक हलका आठ में ये मसाला को भूझ लिया दिखिए आप साइट से भी तेल छोड़ चुका है इससे कि आपका अच्छी तरह मसाला भूझ आ गया उसके बाद आप क्या कीजिए एक गिलास गरम पानी ठंडा मार इसमें डालना नहीं गरम पानी ये डालने के बाद आप इसमें गोल की मैंने पहले से कूट के रखे हूं ये हलका सा डालना है आप इसे मैं ढाक के छोड़ दोंगी कोई 10 मिनट रख रख ये बाद आप पंदर मिन HDR तक मैंने रख थी अभी अच्छी तरह पक के तयार हो गया है आप मैंसे शर्फ कर लेगा है ये चिकन देखेंए तयार है आप इसे चावल के साथ खाना चाहते तो चावल के साथ रोटी के साथ देखिये अगर यह आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा